हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Tata power के बारे में। पर मैं उससे पहले बताना चाहूँगा, जो मेरे ओल्ड सब्सक्राइबर्स हैं, जब ये 160 पे था मैंने Tata power को बोला था कि ये वीडियो एज अ प्रूफ रख लीजिए, ये 200 से भी ऊपर जाएगा और ये गया। इसलिए ही मैंने इसे 160 पे बोला था कि मैं बाय करने वाला हूँ। मैंने पहले से भी बाय किया था और 160 पे भी बाय किया था ये, क्योंकि मैं Tata power पे बहुत ज़्यादा बुलिश हूँ और लॉन्ग टर्म के लिए तो बहुत ज़्यादा ही बुलिश हूँ। ये लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा करने वाला है, तो लॉन्ग टर्म के लिए, स्विंग के लिए बेस्ट है ये स्टॉक। और जो फ्रेश एंट्री की सोच रहे हैं तो आई थिंक 237 के ऊपर या 238 के ऊपर लेना चाहिए, तो अच्छा रहेगा ये। एनीवेज, आपने न्यूज़ तो सुन ली होंगी Tata power की बहुत ज़्यादा कि ब्लैक रॉक इन्वेस्ट करने वाला है, एच पी सी एल ने इनके साथ टाई अप किया है। तो फ्यूचर बहुत अच्छा दिख रहा है मुझे Tata power का, और जो इन्वेस्ट कर रखे हैं होप वो अच्छे प्रॉफिट में हो। और ये लॉन्ग टर्म के लिए तो मुझे लगता है कि ये बहुत ज़्यादा ही ऊपर जाने वाला है। और मैं Tata power के फंडामेंटल्स और लॉन्ग टर्म के लिए क्या सोच रखा है इस कंपनी ने, उसके लिए अलग से वीडियो लेके आऊँगा, तो वो आप ज़रूर देखना, तो आपको Tata power का बिजनेस बिल्कुल समझ में आ जाएगा। मैं रिसर्च कर रहा हूँ बहुत ज़्यादा, तो आपको पूरी डिटेल्स के साथ मैं वो वीडियो बताने वाला हूँ। एनीवेज, ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए have a beautiful day, see ya.